तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरी YouTube channel Profire gaming पे। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग फिर से alfhiem के अंदर आ चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वो जो पुरानी हमारी जो फाइट चल रही थी उसे आज हम कंटिन्यू कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो alfhiem के लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। ओके तो चलिए यहाँ पे इनसे निपटते हैं। और दोस्तों यहाँ पे वो रहा है एंशिएंट, आप देख सकते हैं अभी वो बैठा हुआ है। मैंने पिछली बार उसे हराने की कोशिश की थी पर दोस्तों उसमें मैं मर गया था। आप देख सकते हैं ये लोग जो एक तो ऊपर से कब से मार रहा है, मुझे डैमेज दे रहा है वो कब से। तो चलिए इसे मारते हैं फटाफट से। अरे भाई साहब ये ऊपर से बहुत मार रहा है। अरे यार डैमेज पड़ गया फिर से। चलिए इस पर हमने रूनिक अटैक यूज़ कर लिया है और हमें उससे बच के रहना पड़ेगा ऊपर वाले से, वरना वो एक और बार मार देगा हमें। चलिए यहाँ पे, अरे चलिए इसे बच गए और ये ले लेते। अरे यार फिर से पड़ गई, क्या है यार, नसीब है हमारा। कोई बात नहीं, चलिए यहाँ पे भी एचपी है। ओके इसके अंदर से और एचपी निकल रही है और I hope कि इसमें भी हो गया। ओके चलिए, तो अच्छी खासी एचपी अभी हमारी हो चुकी है। ओके चलिए इसे पहले एक मार देते हैं। किधर है वो? अच्छा वहाँ पे है, ऊपर ऊपर से बैठे बैठे मार रहा है कब से। चलिए इसे भी हमने ख़त्म कर दिया है और अभी ये आ गया। ओ भाई साहब जो एंशिएंट है वो भी जाग गया है। अभी दोस्तों ये जो स्टोन एंशिएंट्स होते हैं इनके बारे में मुझे एक चीज़ पता नहीं थी पहली बार में कि इन्हें सिर्फ अपने हार्ट में ही मारा जा सकता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं और कहीं नहीं मार सकते। उनका पूरा बॉडी एकदम पत्थर का बना हुआ है, सिर्फ बीच में से मारना है। और ये मुझे एक अच्छा सा खासा शेल्टर मिल गया है यहाँ पे, इसके पीछे मैं छुप के मार सकता हूँ अच्छा से। तो चलिए अभी हम लोग मारते हैं। अरे यार अभी पड़ने लगी, रुको रुको, हमें इससे बच के रहना पड़ेगा। ओके तो यहाँ से घूम के आ गए हैं। हालांकि दोस्तों मैं भी अगर आप पहली बार किसी एंशिएंट से लड़ रहे हो तो मैं आपको यही रेकमेंड करूंगा कि आप ऐसे ही खेलें। पहली बार में थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, आगे का तो मुझे पता नहीं, पर अभी आप देख सकते हैं कि अगर आप उसे एकदम बीच में सेंटर में मारोगे तो कोई इशू नहीं आता है, आप उसे डैमेज अच्छा खासा दे सकते हो। ओके तो चलिए वापस इस तरफ आ गया ये, आजा आजा इस तरफ आजा। ओके तो चलिए वापस से आ गया ये। ओ भाई साहब यार एक तो डैमेज पड़ जाता है इसका। ओके तो उसके कुछ हार्ट्स भी गिरे हुए हैं पर मैं वहाँ पे जा नहीं सकता क्योंकि मेरा रास्ता ब्लॉक है। कोई बात नहीं, चलिए हम लोग इसे मारने की कोशिश करते हैं। ऑल राइट, ओ भाई साहब ये तो यहीं से आ गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं कैसे इसे टैकल करना पड़ रहा है। ओके तो चलिए इसे मारते हैं अभी फटाफट से, एकदम जल्दी हो सके उतना जल्दी। ओके I think मैंने उसे जो है उसे स्टन डैमेज दे दिया है। ओके तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अभी हम इसे सीधा हार्ट पे ही मार रहे हैं, तो I think ये मर जाएगा अभी। अरे भाई साहब ये तो फिर से आ गया।
चलिए इसे फटाफट से स्पार्टन रेज का कमाल दिखाते हैं दोस्तों। ओके दोस्तों, तो ये है वापस मर चुका है यहाँ पे। अरे यार ये लोग वापस कैसे आ गए? मुझे इनसे बच के रहना पड़ेगा, वरना पता चला इतने इसको मारने के बाद मैं इनके हाथों से मर गया तो मतलब रीस्टार्ट करने में बहुत ज़्यादा दुख होगा। ओके तो चलिए यहाँ पे बचते हैं इनसे, और हमने HP भी ले ली है। इनसे तो मैं कोई हाल में नहीं मरने वाला हूँ, मेरा कुछ भी हो जाए मुझे इनसे नहीं मरना है। ओके एक तो ये लोग शील्ड पकड़ के बैठ जाते हैं। ओ भाई साहब, मेरा एक तो ये लोग शील्ड भी एकदम ही ज़्यादा नाकाम कर देते हैं। ओके डैमेज पड़ रहा है हम लोगों को। एक तो इन पर रूनिक अटैक्स भी यूज़ नहीं कर सकते, वो इसलिए क्योंकि मेरे जो रूनिक अटैक्स है अभी इतने भी अच्छे नहीं है। ये लोग बहुत ज़्यादा फास्ट है, मैं जैसे ही रूनिक अटैक करता हूँ ये लोग भाग जाते हैं वहाँ से। तो चलिए फटाफट से इसे वापस मारना शुरू कर देते हैं, जब तक एट्रेस इन्हें संभाल रहा है तब तक। अरे वाह, एट्रेस भी पीछे से गिरा देता है इन लोगों को कभी कभी। इन लोगों के सामने तो मुझे रोल ही करना पड़ेगा क्योंकि ये लोग तो मेरे शील्ड को भी आर पार कर सकते हैं। अरे यार ओ शिट, बहुत कम HP हो गई है। ओ my God, एक तो HP भी नहीं है। थोड़ा ब्रेक ले लेता हूँ यहाँ पे। ओह भाई साहब, पर हमें वापस खेलना तो पड़ेगा ही। तो चलिए वापस से चलते हैं मैच के अंदर, पर हमें एकदम फटाफट निकलना पड़ेगा वरना ये लोग मार देंगे हमें। ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, चलो जल्दी निकलना पड़ेगा यहाँ से। ओके तो हम लोग वापस इस तरफ आ चुके हैं, पर यहाँ पे मेरा चांसेस मुझे अभी कम लगने। ओ भाई साहब जस्ट बचा। ओ my God, यहाँ पे बहुत ज़्यादा खतरनाक चांसेस है। क्या बच रहा हूँ मैं आज तो। ओके इनसे बच के रहना पड़ेगा। चलिए एक और बार बच गया। अरे तीसरी बार आ गया ये तो। अरे भाई साहब चौथी बार आ गया, खतरनाक हो रहा है आज तो। ओके तो चलिए एक बंदा तो गया, अभी आखिरी बचा है, इसे फटाफट से मार लेते। ओके यहाँ पे दोस्तों सभी के सभी हमारे दुश्मन जो है वो ख़त्म हो चुके हैं और हमें XP भी मिल चुकी है। तो चलिए यहाँ पे जो भी चीज़ें पड़ी है बाकी की वो भी उठा लेते हैं। और यहाँ पे कब से मुझे एक सामने चीज़ नज़र आ रही है और हमारा जो पॉइंटर है वो भी वहीं पे लेके जा रहा है हमें। तो चलिए फटाफट से देखते हैं कि वहाँ पे क्या है। ओके तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस तरफ सामने एक चीज़ दिखाई दे रही है। हालांकि मैं उसके पहले हमारा जो चेस्ट है उसे ओपन कर लेना चाहता हूँ और देखते हैं इसके अंदर हमें क्या मिलता है। ओके तो इसमें हमें एक लाइट रूनिक अटैक मिला है। ओके इसका नाम थोड़ा सा अजीब है पर कोई बात नहीं, चलिए यहाँ पे देखते हैं क्या करता है। ओके यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कुछ ऐसी चीज़ करता है। हालांकि इसे टेस्ट आउट तो हम लोग आगे करने ही वाले हैं, पर इसके पहले कि हम लोग आगे बढ़े यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो चीज़ है सबसे पहले इसे कर लेते हैं। पता नहीं इससे क्या होने वाला है, पर इसे मार के देखता हूँ। ओके तो ये खुल गया है और यहाँ पे ओके बी दबाना है हमें।
Freezing at first. Smart.
ओके, मतलब इससे हम लोगों ने एक और जो बड़ा सा ये जो ब्रांचेस है जो भी बोल सकते हैं इसे इन्हें हटा दिया है। और इससे क्या हो रहा है?
You brought the main bridge back.
Okay, जो हमारी ऊपर की जो ब्रिज थी जो ब्लॉक हो चुकी थी अभी वो ओपन हो चुकी है दोस्तों फाइनली, तो हम लोग वहाँ पे जा पाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो लाइट है इससे इस पूरे रेल में अलग अलग जगहों पर ब्रिजेस बनती है। और मुझे लगता है इसलिए आधी चीज़ें जब हम पिछली बार इस जगह पर आए थे वो बंद थी, क्योंकि जो ये वेन्स या फिर ब्रांचेस थे उन्होंने सारी लाइट को ब्लॉक करके रखा हुआ था।
This will spit us out on top.
तो चलिए अब देखते हैं कि उस ब्रिज के पार आखिर है क्या। यहाँ पे आप देख सकते हो वो जो एलिवेटर स्टाइल जो पूरा एक चीज़ ऊपर जा रही है, और ये पता नहीं हमें कहाँ लेके जाने वाली है। ओके,
Look!
अरे हाँ, ये तो वही जगह है जहाँ पे हम लोग स्टार्टिंग में लड़ाई किया था हम लोगों ने। मतलब वहाँ से हम लोगों ने नीचे देखा भी था कि यहाँ पे कोई रास्ता है कि नहीं, तो वो अभी अनलॉक हुआ है। तो चलिए यहाँ पे जो ब्रिज है उसे cross करते हैं, और वहाँ पे एक बड़ा सा गेट दिखाई दे रहा है, रिंग टेम्पल।
I will never get used to walking on
ओके, इस जगह का नाम रिंग टेम्पल है और आप देख सकते हैं बड़ा सा गेट है यहाँ पे।
The door. There's no seal.
What?
We have a problem.
Okay, चलिए देखते हैं इसे ओपन करके क्या है अंदर।
These doors do not open.
Hello? I don't get it. Why even have it?
अच्छा, मतलब ये भी मैजिकल डोर है,
Hello?
Come, we will find another way.
मतलब इसे भी हम लोग नहीं खोल पाएंगे दोस्तों। तो मुझे लगता है अभी हमें इस तरफ जाके देखना चाहिए।
The dwarf again.
Sindri?
Okay okay, यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं सिनरी की शॉप आ चुकी है। चलिए उससे बात करते हैं।
How are you here before us, dwarf? We were told our path was the only one between realms.
Well, it may be the only way for you to travel, but we dwarves are <laughs> full of surprises.
That is not an answer.
Ah, hang on to that.
मैं भी दोस्तों वही सोच रहा था कि अभी अभी तो वो वहाँ पे था, तो अचानक से यहाँ पे कैसे आ गया।
This way.
ओके, तो चलिए देखते हैं यहाँ पे इसके अंदर क्या है।
Here, boy. Another one.
This giant's a sorceress. Her name is Groa. Looks like she had visions. Did Odin pay for her book?
Be careful where you're going. There's nobody nice out here anymore since all the people left. I mean, I hate to generalize, but mostly they just try to kill you.
Good tip.
Let's get to it.
Okay, तो यहाँ पे कुछ अपग्रेड्स कर लेते हैं हम लोग फटाफट से, देखते हैं हमारे पास क्या है। तो हम लोगों ने सबसे पहले तो जो क्वीवर है उसे अपडेट किया है। उसी के साथ साथ मुझे लगता है कि मुझे आर्मर तो लेना है, पर उससे पहले मुझे इसे अपग्रेड कर लेना है हमारे जो एक्स पोमेल है उसको। हालांकि मैं सोच रहा हूँ आर्मर भी लूँगा, पर जब मुझे उसकी एक्चुअली ज़रूरत होगी तभी लूँगा। देख सकते हैं ये वाला जो आर्मर है ये सही लग रहा है, चलो ले ही लेता हूँ। मैं सोच रहा हूँ शायद बाद में ज़रूरत पड़ी जाए। चलिए ये वाला भी आर्मर हमने ले लिया है। और बाकी का कुछ लूँ कि नहीं, मुझे नहीं लगता अभी कुछ है ज़्यादा, देख लेता हूँ फिर भी एक बार।
खैर चलिए, इन सब की ज़्यादा ज़रूरत है नहीं हमें।
Was there more to
तो चलिए अभी हम लोग अंदर चलते हैं वापस से।
Whoa.
Okay, यहाँ पे कुछ बात करनी है।
You killed an ancient?
Yes.
Was it difficult?
Yes.
Is that all you're gonna give me?
Yes.
Okay, तो यहाँ पे सिंड्री ने हमें एंशिएंट के बारे में पूछा, और जैसे कि आपको पता है कि kratos का बिहेवियर वैसा ही है, वो ज़्यादा चीज़ें बताता नहीं है। तो चलिए अभी यहाँ पे आगे रास्ता नज़र आ रहा है, तो चलिए वहीं से जाके देखते हैं कि अंदर क्या है। तो यहाँ पे कुछ तो नज़र आ ही रहा है। ओके, वहाँ पे सामने मुझे वो नज़र आ रहा है, यहाँ से शायद मैं तोड़ पाऊँ उसे। ओके, यहाँ से तो टूट नहीं रहा है मुझसे वो। अरे हो जा यार, मुझे लगता है कि नीचे जाके ही कर लेता हूँ, बिना मतलब कि ऊपर से करने की कोशिश करूँ। चलिए नीचे चलते हैं। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों दुश्मन आ चुके हैं, और हालांकि मुझे लगता है कि मुझे वो पहले तोड़ देना चाहिए, तो फटाफट से चलिए पहले इसे तोड़ लेता हूँ। पता नहीं मुझे ऐसा लग रहा है क्योंकि ज़्यादातर चीज़ें जो डार्क एल्व्स की पावर होती है वो इसी से आती है, इन सब चीज़ों को तोड़ने से। ओके, तो चलिए हम लोग इन्हें भी मारने लग जाते हैं फटाफट से। अभी पहले तो इनसे थोड़ा दूर रहना पड़ेगा क्योंकि इन्हें मैं रेंज वेपन से ज़्यादा बेटर तरीके से मार पाता हूँ। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी ज़्यादा बेटर हो रहा है। ओ भाई साहब, यहाँ पे ये लोग भी रेंज अटैक कर रहे हैं। हमारा जो एक्स है वो वापस आते हुए भी जो डैमेज करता है ना दोस्तों, वो देखना एकदम ही ज़्यादा सेटिस्फाइंग लगता है मुझे। ओके चलिए, आप देख सकते हैं उन्हें हवा में ही हम लोग उनका जो अटैक है वो वैसे ब्रेक कर पा रहे हैं। और जो एट्रियस है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम कर रहा है वहाँ पे जाके। ओके चलिए मारते रहते हैं, मर भी जाओ यार, कितना देर लगाओगे। एक और रूनिक अटैक, आप देख सकते हैं हमारा जो नया रूनिक अटैक हमें मिला था वो भी हमने, ओ भाई साहब HP कम हो गई है हमारी, इनसे दूर रहना पड़ेगा अब तो। चल मर जा, और ये मरते मरते कुछ हेल्थ ड्रॉप करेगा तो मज़ा आएगा। अरे यार इसने भी हेल्थ ड्रॉप नहीं किया है। एक तो ये लोग मर नहीं रहे, और पर हमारा जो स्पार्टन रेज है वो आ चुका है दोस्तों। हालांकि मैं थोड़ा बहुत संभाल के खेलने वाला हूँ इस बार, क्योंकि जल्दी ज़्यादा स्पार्टन रेज मैं जब जल्दी एक्टिवेट कर लेता हूँ तो जल्दी ज़्यादा वेस्ट हो जाता है। इस बार मैं थोड़ा दूर से मारूंगा, अगर कोई पास आ गया तो ही मैं उस पर स्पार्टन रेज यूज़ करने वाला हूँ। ओके चलिए मारते रहते हैं कंटिन्यूस, मर जाओ यार।
ओके चलिए, यहाँ पे मेरे ज़्यादातर दुश्मन I think ख़त्म हो चुके हैं, एक बचा है उस साइड पे। ओके चलिए वो भी गया। हालांकि दोस्तों अभी भी मेरे पास HP नहीं है, इसलिए थोड़ा बहुत डर लग रहा है आगे जाने में। ओके तो दुश्मन तो नहीं है किसी तरफ। खैर यहाँ पे एक मटका दिखाई दे रहा है, तो चलिए उसे फोड़ लेते हैं। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं थोड़ा बहुत हैक सिल्वर हमें ऐसे ही कलेक्ट करते रहना है पूरी जर्नी पे, ताकि बाद में जो शॉप्स में अपग्रेड होंगे उनमें हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। यहाँ पे और हैक सिल्वर पड़ा है, तो चलिए उसे भी उठा लेते हैं। और ओके वहाँ पे से एक सामने चेस्ट भी है, उसे मैंने नोटिस ही नहीं किया अभी तक। कोई बात नहीं, चलिए इस चेस्ट को भी ले लेते हैं। तो चलिए देखते हैं हमें क्या मिला है। ओके सॉफ्ट स्वाइटल हाइम स्टील वही मिलता है हर बार। कोई बात नहीं, चलिए मुझे अभी तक पता भी नहीं है इसमें जो क्राफ्टिंग के इंग्रेडिएंट्स है वो कहाँ यूज़ होते हैं। हालांकि हर बार अपग्रेड करवाता हूँ कुछ ना कुछ तो उसमें यूज़ हो ही जाते होंगे। ओके तो हमारी HP बहुत कम है, तो अभी हमें थोड़ा बहुत सीरियस हो जाना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पे दूर मुझे लग रहा है कि दुश्मन तो होंगे ही। और I think दूर थोड़े बहुत दिखाई भी दे रहे हैं मुझे। हाँ आप देख सकते हो जो नाइटमेयर्स हमें दिखाई दे रहे हैं दूर से। ओके तो यहाँ पे एक हैक सिल्वर वाला मटका है, पैसे को कैसे छोड़ सकते हैं बीच में। ओके तो चलिए इनके पास चलते हैं, इन्हें दूर दूर से ही डैमेज देना। अरे भाई ये तो पास आ गया ही, कोई बात नहीं, मुझे अभी एक्चुअली यूज़ नहीं करना था ये। कोई बात नहीं, चलिए इसे भी मार देते हैं। और ये अरे यार हमारा जो स्पार्टन रेज है वो ख़त्म हो चुका है, अभी हमें पीछे रहना पड़ेगा वरना ये अचानक से आके फूट जाएंगे हम पे। अरे भाई ये तो पीछे ही पड़ गए। ओ भाई साहब यहाँ पे ये लोग तो हर तरफ से अटैक कर रहे हैं। मुझे अभी वो HP लेने जाना पड़ेगा फटाफट से। अरे यार मर गया, वापस शुरू करना पड़ेगा क्या? ओ शिट, बहुत ख़तरनाक चीज़ हो गई मेरे साथ अभी। पर दोस्तों लकीली मुझे वापस से शुरू नहीं करना पड़ा। आप देख सकते हैं यहीं से मैं वापस आ गया हूँ। और इस बार तो HP भी अच्छी खासी है, तो इनकी तो वाट लगाएंगे। तो इनको मैं पहले दूर से ही मारूंगा। तो चलिए इन्हें दूर से, इन दो को तो I think ख़त्म किया है, पता नहीं कितनी ख़त्म हुई है। ओके तो एक बहुत पास आ चुकी है, चलिए इसे भी ख़त्म कर दिया। एक और आ जाए तो सही रह जाएगा। आजा आजा, चलिए। अरे पीछे से, पीछे से मारता है यार, ये कैसा बंदा है। कोई बात नहीं। अरे यार एक तो ये फूटने वाली अचानक से पास आ जाती है।
चलिए हमने स्पार्टन रेज एक्टिवेट कर लिया है, तो पहले इन लोगों को मार देता हूँ, वो वाले तो शायद बाद में। मेरे यार मैं उनके पास ही अट्रैक्ट हो रहा हूँ। कोई बात नहीं, इस बार तो हम लोग बच जाएंगे, एचपी ज़्यादा है हमारे पास। ये लोग बहुत ही यार पीछे ही पड़ गए मेरे। कोई बात नहीं, चलिए यहाँ पे इन लोगों का अटैक जो है वो मैं ब्रेक कर पा रहा हूँ तो वो अच्छी बात है, वरना कुछ कुछ लोगों का तो अटैक ही ब्रेक नहीं होता है मुझसे। जा भैया ट्रेस कुछ कर, वहाँ पे जाके क्या कर रहा है। हाँ ये हुई ना बात, क्या बात है यार, तुरंत बात सुनता है ये लड़का। <laughs> कोई बात नहीं, चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सब दुश्मन मर गए क्या? ओके, लगता है सब मर गए। तो दोस्तों आज का वीडियो मैं यहीं तक रखना चाहूँगा। उम्मीद है कि आपको आज का वीडियो भी पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और दोस्तों अगर आपने मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पे सेट ज़रूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों अगली वीडियो तक बाय बाय।